दोस्तों, जब से Adani Group के तरफ से इसराइल के हाइफा पोर्ट को टेक ओवर किया गया, तब से एक तरीके से आप कह सकते हैं कि Adani Group टारगेट में है। और उसके बाद Adani Group के शेयर के साथ क्या हुआ उसके बारे में आप लोगों को बताने का आवश्यकता नहीं है। पर दोस्तों, जॉर्ज सोरोस की तरफ से जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के गवर्नमेंट को गिराने के साजिश का खुलासा किया गया तो उसमें भी gautam adani का जिक्र करते हुए एक बात तो साफ कर दिया गया कि भारत विरोधी सभी गुटों के आंखों में अब Adani Group खटक रहा है। और दोस्तों, जब Adani Group डिफेंस प्रोजेक्टों में काम करना शुरू करेगा तो आप समझ सकते होंगे कि ये जो तिलमिलाहट है ये कितना बढ़ जाएगा। और दोस्तों, ऐसा ही तिलमिलाहट अब विदेशी मीडिया में चर्चा का विषय बना हुआ है, जब से उन्हें ये पता चला कि Adani Group अब ड्रोनों को काउंटर करने के लिए इक्विपमेंटों को बनाने के काम में जुट गया है। दोस्तों, एरो इंडिया 2023 एग्जीबिशन के दरमियान पब्लिक में एक रिपोर्ट आया जहां पे ये खुलासा किया गया कि defence research and development organisation Adani group के साथ पार्टनरशिप में d4 c-uas मतलब काउंटर अनमैन एरियल सिस्टमों का डेवलपमेंट करेगा। और दोस्तों, इसके बाद एक तरीके से वेस्टर्न मीडिया के अंदर इसे लेके मातम छा गया। दोस्तों, इस महीने के शुरुआती समय में बैंगलोर में जो एरो इंडिया 2023 एग्जीबिशन को आयोजित किया गया था, उस दरमियान Adani Group के एक वरिष्ठ अधिकारी के तरफ से मीडिया को ये जानकारी दिया गया कि भारत के defence research and development organisation adani defence and aerospace के साथ ज्वाइंटली या फिर कहे तो पार्टनरशिप में ड्रोन डिटेक्ट, डिटर और डिस्ट्रॉय मतलब D four counter unmanned aerial सिस्टमों को मैन्युफैक्चर करेगा। कंपनी के वरिष्ठ अधिकारी की तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि defence research and development organisation के तरफ से ये जो सिस्टम है इसके टेक्नोलॉजी ऑलरेडी ट्रांसफर कर दिया गया है और इसके बाद अब Adani Group के तरफ से सिस्टमों के मैन्युफैक्चरिंग का काम भी शुरू कर दिया गया है। अब दोस्तों, ये D four counter unmanned aerial system असल में वही सिस्टम है जिसे defence research and development organisation के तरफ से ड्रोनों को काउंटर करने के लिए डेवलप किया जा रहा था। Adani Group के इस वरिष्ठ अधिकारी के तरफ से मीडिया को यह भी जानकारी दिया गया है कि defence research and development organisation के तरफ से ऑलरेडी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आने वाले अलग अलग agencies के सामने ये डी फोर सिस्टमों के डेमोन्स्ट्रेशन किया जा चुका है। और मीडिया अधिकारियों का मानना यह है कि इस डेमोन्स्ट्रेशन के बाद ऐसे agencies के ही बिहाफ पे Adani Group और defence research and development organisation को इस तरीके के ड्रोन काउंटर सिस्टमों के मैन्युफैक्चरिंग का ऑर्डर मिला होगा। हालांकि दोस्तों, रिपोर्टों में तो ये भी दावा किया जा रहा है कि ये डी फोर सिस्टमों को ऑलरेडी कई सारे गवर्नमेंट के इवेंट में डिप्लॉय भी किया जा चुका है ताकि रोग ड्रोनों को काउंटर किया जा सके। मतलब ये कोई ऐसा सिस्टम नहीं है जो कि टेस्ट से गुजारे जाना बाकी है या फिर जिसके कार्य क्षमता को जांचना अभी भी बाकी हो। और ये ऑलरेडी डिप्लॉय होने का मतलब ये है कि ऑलरेडी ये टेस्टेड सिस्टम है या फिर कहे तो ये एक तरीके के प्रूवन सिस्टम है जिसे मैन्युफैक्चर करने के तुरंत बाद ही फोर्सेस की तरफ से इस्तेमाल किया जा सकेगा। Defence research and development organisation के एक अधिकारी की तरफ से यही बताया गया है कि जो डी फोर सिस्टम है ये असल में संपूर्ण ऑटोमेटेड सिस्टम है। ये ऑटोमेटिकली टारगेट को डिटेक्ट कर सकता है, उसके बाद इसे क्लासीफाई भी कर सकता है। मतलब ये जांच सकता है कि जिस ड्रोन को डिटेक्ट किया गया है वो अपना है या दुश्मन का है और उसके बाद ऑटोमेटिकली उसे न्यूट्रलाइज भी कर सकता है। और दोस्तों, इस तरीके के सिस्टम को दिन और रात दोनों ही कंडीशन में इस्तेमाल किया जा सकता है। हालांकि अधिकारी की तरफ से ये भी बताया गया है कि ऐसे सिस्टम को मैनुअली भी ऑपरेट किया जा सकता है। अधिकारी के द्वारा दिया गया बयान के मुताबिक इस सिस्टम को स्टेशनरी तरीके से मतलब एक जगह में फिक्स करके भी इस्तेमाल किया जा सकता है और इसे व्हीकल के ऊपर माउंट भी किया जा सकता है। दोस्तों, डी काउंटर अनमैन एरियल सिस्टम में एक एक्स बैंड रैडर का इस्तेमाल किया गया है, जिसका डिटेक्शन रेंज करीबन चार किलोमीटर तक है और ये चार किलोमीटर के रेंज में माइक्रो अनमैन एरियल सिस्टमों को डिटेक्ट कर सकता है। रैडर करीबन 360 डिग्री में घूम सकता है और इसके ऊपर नीचे की तरफ़ जाने का जो क्षमता है वो करीबन 50 डिग्री का है। काउंटर अनमैन एरियल सिस्टम में रेडियो फ्रीक्वेंसी को भी डिटेक्ट करने का एक ऑप्शन है और ये 400 से लेकर 6000 मेगाहर्ट्ज के रेडियो फ्रीक्वेंसी के अनमैन एरियल व्हीकलों को करीबन तीन किलोमीटर के रेंज से डिटेक्ट करने में सक्षम है। हालाँकि इसके अलावा काउंटर अनमैन एरियल सिस्टम में एक इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इंफ्रारेड सिस्टम को भी लगाया गया है जो तीन किलोमीटर दूर से टारगेट को डिटेक्ट करने में सक्षम है। जबकि दोस्तों खाली इतना ही नहीं, बल्कि इसमें लेजर रेंज फाइंडर और कई तरीके के अन्य इक्विपमेंटों को भी लगाया गया है ताकि ड्रोनों के बचने का किसी भी तरीके का कोई भी संभावनाएँ ना हो। पर दोस्तों ऐसे डिफेंस इक्विपमेंटों के डेवलपमेंट के बाद विदेशी मीडिया का सरदर्द इसीलिए बढ़ गया क्योंकि एक तरफ़ जहाँ पे defence research and development organisation के तरफ़ से ऐसे महत्वपूर्ण इक्विपमेंट को बनाया गया है जो दुश्मन के सभी चाल इवन छोटे आकार के ड्रोनों के द्वारा चले गए चाल को भी न्यूट्रलाइज कर पाएगा तो वहीं पे विदेशी मीडिया का सरदर्द का दूसरा बड़ा कारण यह है कि ऐसे सिस्टम क्यों Adani Group की तरफ़ से ही निर्माण किया जा रहा है। दोस्तों, Adani Group भारत के एक बहुत ही बड़े इंडस्ट्री है और यहाँ पे कई सारे इक्विपमेंटों के ऊपर काम किया जाता है। शिपिंग से लेके ट्रेड तक में Adani Group का हाथ है और दोस्तों, जहाँ पे Adani Group काम कर रहा है, वही सेक्टर बुलंदियों के ऊंचाई पे जा रहा है। ऐसे में Adani Group डिफेंस सेक्टर में कदम रखने के बाद आप समझ सकते होंगे कि डिफेंस सेक्टर में भी बढ़ोतरी आएगा और दोस्तों, ये भी विदेशी मीडिया का चिढ़ का एक कारण बना हुआ है। और दोस्तों, Adani Group से विदेशी मीडिया या फिर कहे तो विदेश के बड़े बड़े एजेंसीज कितना चिढ़ता है, इसका एग्ज़ाम्पल तो जॉर्ज सोरोस के ही बयान में आ गया था। और दोस्तों, अब जिस तरीके से इन खबरों को कवर किया जा रहा है, इससे उनके चिढ़ के साथ साथ हमारे सफलता का भी एक झलक आ रहा है। और दोस्तों, भारत जिस तरीके से प्राइवेट और गवर्नमेंट पार्टनरशिप के अंतर्गत डिफेंस को और मज़बूत करने के इरादे के साथ आगे बढ़ रहा है, जिससे कि हमारे सुरक्षा को भी मज़बूत किया जा सके और डिफेंस इक्विपमेंटों को भी एक्सपोर्ट किया जा सके, वो भी धीरे धीरे ऐसे ही पार्टनरशिप के अंतर्गत पूरा होगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि Adani Group के ऐसे डिफेंस सेक्टर में कदम बढ़ाने से भारत को किस तरीके का फ़ायदा होगा और Adani Group से ही विदेशी मीडिया क्यों चिढ़ा हुआ है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।